आप सभी का हमारे चैनल पर स्वागत हैं आज किस वीडियों में डिसक्स कर रहे हैं ग्रेडियंट इन पोलर कोडिनेट्स मैं आपको इसके बारे में डिसक्स करके पूरे डिटियल में बदा आने वाला हूं साती साथ इस पर बेस्ट दो एक्जैम्बल भी करेंगे टू डाइ ऐए और एंड इ थीटा वी दतेट्स पैरलल एंड पर पैनड कोलर टुद पॉशिशन वेक्टरर अगर आपके पास ऑग्यायर और इसकी में चोआ थिटान के और उसके पॉर्पैंडियंटत चॉंपोदेंट है तो वह होता है फीड़ेंट फाई जो गए देल फाय ओवर डैल र बिलेटए एल प्लस वन अपन अघ देल फाय ओवर डल तीठ इंटू एजिटा होता है यह हमारे टू-डाइमेंशन में होता है अगर बात करें थ्री डिमेंशन में तो सपोज हमें हमारा जो ग्रेंट एफ होगा वो था कर लिया फोफर कर लिया यह प्लस वन अपोन आड डेल आफ अफ़ डेल सीड़ एधिट प्लस वन अपोन आप साइं तिटर इंटु देल फोब डेल फाई इंटू एफ़ाई तो यह थ्री डाइमेंशन होता है चलिए इस पर बिश्ट एंग्जेंपल देख लेते हैं तो डामेंशन में पहला एक्जेंपल लिया है इस फाई हमारे बास से साइन तीटा प्लस आर साइं कॉस्ट थीटा फाइं डेल फाई इन पोलर गॉडिनेट तो आपको पता है पोल सब्सक्राइब हो जाएगा जिरौ और कॉस्टिटा मल ओगा ठीक हुगा यहां से मुझेम सिर्फ फॉस्तान आल जाएगा Jag Uhr कनले न थी चुप्र कि वह द्युतल देख हमारा बास दिश्ट एर छोलप्स इन कॉर्शन की तलिक डिक कि थीक्ट वैली इस मेने पूट कर दी है तो मुझे हमें हमारा रिकॉयर आंजल में चुका है तुम दूसरा एंपल मैंने लिया है किया रहे हैं अगर हमारे पास फंक्शन है आर शंदीटा प्लस 10 theta plus r sin sorry sin phi तो मैं क्या find गरना है del f in polar coordinates तो देखें यह जो कि polar coordinates में यहां 5 देखके हमें यह अंदाज है लग रहा है कि यह थ्री dimension में होगा थ्री dimension के लिए आपको पता है function का आर के सापेक्ष में theta के करना होता है तो आप आर के सापेक्ष कर लेंगे तो आपको सिर्फ साइन देडा मिलेगा थीटा के सापेष कर लेंगे और फिर फीर के चांप भी करने के बाद जो formula होता ही है थ्री dimension में यहां पर यहां पर और यहां पर वैलेश पूट कर देंगे ओपर से जो हमने तो हमें हमारा रिक्वाइड आंसर मिल जाए रहा है वीडियो पसंद आये तो प्लीज लाइक करें हमारे चैनल पर जाए है तुसे सब्सक्राइब करने के बाद नोटिफिक्शन बेल को जरूर प्रेस करें